हेलो गाइस आप सब भी लोग अस्वागत है अपके अपने स्यूटीब चैनल में सकाना में कॉमिक्स इजी है मैं हूँ आपका अपना शिवम और आज हम इस्टार्ट करने है रएपी क्लास नमर 25 जी हां दोस्तो हम 1234567891011 क्लास पर आ गया है दोस्तो 25 क्लास में अभी भी हम्मारा चैप्र डिमांड पीचा निचे उड़ रहा है अब हम बात करने के ले जा रहे हैं आपको अगर याद होगा तो लास्ट क्लास में हमने अपने पास यह वाला चार्ट पड़ था याद आ रही है अफेक्टिंग फेक् अब आपको यहां पर सारी अकोनामिक्स कराऊंगा अपने तरीके से और आपकी एक्जामेन नमर भी आएंगे यह मेरी गारंटिया चलो अब मैं टाइम को बेच नहीं करूंगा अब इस पेपर को यह वाकिए में डिमांड का बढ़ना होता है लेकिन कब बढ़ना होता है जब प्रैस का घटना होता है उसे हम होता है expansion in demand दोस्तो expansion in demand में हमारी basic assumption होती है other things क्या रहेंगी constant रहेंगी तो वह लिखा हुआ है when other things will remain constant if price of a commodity are decreases दोस्तो जब price decrease होगी तभी परिनाम सरूप demand क्या होगा? increase होगा और तभी वो क्या बनेगा? expansion in demand बनेगा दिखनो यहां पर demand बढ़ा नहीं है क्योंकि expansion है ना demand में तो demand कम बढ़ती है जब price कम होती है अब इसी schedule से आप जडर definition बनाना कुछ सीखो अब आप सोचो पहले हम assumption देगे when other things will remain constant if price of a commodity are decreases as a result demand increases such rise in demand is called expansion in demand बोलो बात क्लियर है अब हम भविश्मणी कर सकते हैं दोनों में invest relationship है तो diagram downward sloping बनेगा यहाँ पर quantity demand आती है यहाँ पर price आती है अब याद करो last class में मैं आपको आता है था कि इसको diagram को हम differentiate करने के लिए इसमें कुछ movement करते है यादा नहीं वह बात अब movement करने के लिए हम बनाता है arrow और arrow denote करता है price को लिख लो यहाँ पर कहीं भी ऊपर top copy top margin पर कि arrow किसको डिरू करता है price को क्यूंकि यहाँ पर price decrease हो रही है तो हमारा arrow जाएगा नीचे की और लोग समझते है arrow का नीचे जाने का मतलब है demand decrease हो रहे है नहीं दोस्तो arrow तो price को दिखाता है तो अगर arrow नीचे है इसका मतलब हमारी schedule होना जरूरी है तो यहाँ explanation में लिखा हुआ है as seen in the given schedule and diagram the quantity demand rises 1000 to 2000 unit देख रहे हो क्वांटी डिमांड कर वे हजार से 2000 unit हो रही है with a fall in price of 100 to 50 जो हमारी price से वो fall हो रही है जिसके करना हमारी demand क्या हो रही है बढ़ रही है as a result demand कर वे is downward sloping इसके करना हमारा जो demand कर रहे है वो downward sloping बना है देखरों ना downward sloping बना है अब क्या हुआ आगे वो सुनो इसके special notes बनाए हुए notes में क्या लिखा हुए it leads to downward movement along demand कर अच्छा downward movement क्यों है क्योंकि दोखो यह जो चीज है यह नीचे के उतारी this is for downward movement shifting नहीं है movement है तो है लिखा हुए notes में it leads to downward movement along demand कर इसके वेसे जो demand कर है वो downward movement होता है और इसको हम extension in demand भी बोलते हैं और increase in quantity demand भी बोलते हैं क्या बोलते हैं increase in quantity demand increase in quantity demanded बोलो clear है तो यह था आपका expansion in demand के बारे में सब कुछ ठीक है तो मैं एक बार आपको अपर से इंची दिखाता हूँ यह आपका meaning meaning के बाद आए यह आपका schedule schedule के बाद यह आए आपका diagram diagram के बाद आए आपके explanation explanation के बाद आये आपकी special notes तो I think आपको यह चीज़ clear होगी होगी आप इसके बाद हम चलेंगे expansion के बाद contraction in demand जिहां दोस्तो अब हम बात करेंगे contraction in demand क्या होता है this contraction in demand क्या होता है लिराँ, दितनी को होता है, अगर आपने ये बात बोल दी, ये समझाने के लिए आपको, Contraction in Demand को लो होता है, Demand का कम होना, Demand कम कब होती है, जब प्राइस बढ़ती है, Demand कम कब होती है, इधर प्राइस बढ़ती है, और हमारी इसमें basic assumption क्या होती है, other factors क्या होता है, constant होता है, वह इसकी definition, जहांद देखो, meaning में इसमें क्या लिखा होगा, When other things will remain constant, पहले मनें assumption ही कि, if price of a company are increases, as a result, quantity demand are false, quantity demand क्या हो यह, false हो रही है, these false in demand are called contraction in demand, इसी false होती ही demand को हम क्या बोलते है, contraction in demand बोलते है, बोलो बात क्लियर है, अब आपको schedule भी समझा है, price बढ़ती है, demand कम हो रही है, अब क्यूंकि दोनों में inverse relationship है, तो diagram कैसा बना होगा, downward sloping diagram कैसा बना होगा, downward sloping, लेकिन इसके अंदर हमें क्या गराने होती है, movement कराने होती है, अब अब बताओ, price घट रहा है, बढ़ रहा है, very good, price बढ़ रहा है, तो arrow कि इसको दिखाता है, price को दिखाता है, तो यह जो मैंने arrow उपर की होगा है, this indicate contraction in demand, दोस्तों, इस diagram को देखकर हमारा contraction in demand का होना होगा, ध्यांसी देखना है, दोस्तों, इस point को वो क्या है, फिर से देखो, यह जो arrow आप देख रहे हो, यह arrow क्या है, ऊपर क्यो जा रहा है, arrow उपर जाने के मतलब है, कि हमारी यह demand है, वो क्या होगा होगी, काम होगी है, और जब demand कम होती है, तो इस हम होत बार यूइन हो रही है, with rise in price of 100 to 200, with rise in price to 100 to 200, बोलो बात क्लियर है, अब इसके notes क्या बने है, notes यह बने है, यह upward movement होता है, डिमांड करके, upward movement क्यो रहे है, देखो, डिमांड कर रहा है, ऊपर क्यो जा रहा है, upward movement, इसके बाद है, इसका एक और नाम होता है, decrease in QD, QD गोलो थ यहां दब के concepts clear आपके, अब हम आते हैं अपने पास, अगले topic के ओर, that is increase in demand, that is increase in demand, अब याद है, increase in demand, किस में change होने की वेज़ से होता है, other factor में change होने की वेज़ से होता है, इसमें price क्या होती है, constant होती है, अगर आपको नहीं समझाया है, तो पिसली वीडियो को देखना, सबसे बेल हमने क्या दिये, assumption दिये, कि जो price of a commodity वो क्या रहेगी, constant रहेगी, due to change in other factors, जब price constant रहेगी, तो change किस में आएगा, other factors में आएगा, और other factors में change आने के अनुसार, जो हमारी demand है, वो क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, और उसी बड़ी वी demand को क्या नाम देते है, increase in demand बोलो, बात समाझ रहेगे, तो फिर से बढ़ो, meaning if price of a commodity will remain constant, जो price of a commodity की वो क्या रहेगी, constant रहेगी, due to change in other factors, demand are rises, demand क्या हो रहे है, other factors की विसे बढ़ रहे है, और इसी बढ़ती है, demand को हम क्या नाम देते है, बताओ, इस प्यार को क्या नाम दो, increase in demand का नाम दो, बोलो, इत दिखेंगे कि इसका demand curve कैसे बनेगा, मैंने आपको इसके demand curve के लिए बताया था, कि कैसे बनाए रहे है, पहला वारा dark होता है, 10 पे 100 dark बनाएगे, 10 पे 100 यह रहा, इसको बिल्कुल हम dark बनाएगे, इतना dark की page फट जाए, बिल्कुल पीछे तका page नजर आ जाए, यह थोड़ इसको बनाएगे dotted dotted, यह low, यह dotted dotted रहे हमारा, dd से d1, d1 हो गया, dd से d1, d1 हो गया, बोलो समझारी बात है, तो हमारे जो demand curve कर वे वो क्या हुआ है, राइट वर्ड शिफ्ट हुआ है, हमारे जो demand कर वे वो क्या हुआ है, यहाँ पर लिखता हू, राइट वर्ड शिफ्ट ह हुआ है बोलो clear हुआ rightward shifting हुई है ठीक है अब इसकी explanation देखो as soon as given schedule and diagram quantity demand जो है वो कितनी है 100 units है 100 से बढ़तर कितनी होगे 200 units होगे जब कि price क्या है same है जो कि कितनी है 10 rupees है special note क्या है it leads to rightward shifting along demand कर अभी अभी अपने पढ़ा ही देखो अगर हम चलते हैं अगले point की और अगला point है हमारा decrease in demand decrease in demand क्या है decrease in demand दोस्तों decrease in demand में हमारी basic assumption क्या होती है बताओ हमारी basic assumption वही रहती है जो हमने हमारी basic assumption होगी कि इसमें price क्या होगा constant होगा वही लिखाव है इसके meaning में अगर आप ध्यान दोगे तो meaning में क्या लिखाए देखो when price of economy is constant or same due to change in other factor demand are decline other factors की वैसे जो demand हो क्या होगी है कम होगी है जिससे हम बोलते है decrease in demand बोलते हैं बोलो clear हुआ तो देखो price क्या है constant है other factor में change है वैसे हमारी demand क्या होगी है decrease होगी जिससे हम बोलते है decrease in demand ठीक है अब हम इसका कैसे बनाएंगी schedule वगला वो देख लेते है schedule होगा diagram यहां पर 10 है 10 पर 100 यह क्या बनेगा बिल्कुल dark बनेगा कितना इतना dark हम इससे बनाएंगे ठीक है तो हमने इससे दाख बनाए यह लोग डी डी अग्रा डॉटी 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 10 पर 50 यह रख इसको हम बनेगे डॉटी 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 इससे हमें एक चीज़ पता चली कि जो हमारा demand curve है वो क्या हुआ है पीछे की और shift हुआ है पीछे की और का मत होता है leftward shifting यहां पर जो demand करके साथ हुआ है that is leftward shifting हमारे demand करके वो क्या हुआ है leftward shifting होई है बोलो बात समाझ जाएगे अब इसको बढ़ते है explanation को और notes को in the above given diagram and quantity demand are degrees 100 to 50 यह उपर यह के डाइग्रम और schedule के अंदर हमारे quantity demand 100 से क्या हो रहा है 50 हो रहा है at same price of 10 इच जो कि price क्या है सेम है जो कि कितना है 10 इच है notes में देखो इसमें क्या हो रहा है leftward shifting हो रहा है यह अभी दिखाया था ना leftward shifting हो रहा था demand करमें और दूसरे के it is called change in demand इसको में change in demand बोलते है बोलो इतनी बात clear हुई है अच्छा पीछे वाले डाइग्रम से उसमें एक जीज मैंने लिखी नहीं है जैसे यह contraction वाला डाग्रम था ना यह contraction वाला मैं heading दिखा देखा दींता हूँ कि contraction वाला है यह contraction में यह जो उपर हो रहा है इससे बते movement और कौनसा movement हो रहा है upward हो रहा है उपर क्यो जा रहा है तो हम यहां पर लिखेंगे यह आप्वर्ड मूवमेंट और जो आमने ऐड़ा बनाए था इसमें क्या लिखेंगे downward movement यहां वाले पे लिखेंगे downward movement क्या लिखेंगे downward movement थीक है अब आपको चीज तो यह आपका expansion in demand इसके बाद हमने पढ़ा contraction in demand, फिर हमने पढ़ा increase in demand और फिर हमने पढ़ा decrease in demand, दोस्तों यह वाला तो हमारा topic clear हो गया, जो मैंने आपको वादा किया था था न, last class में, यह वाला topic है, यह वाला, इसको हम डिटेल में पढ़ेंगे, देखो हमने expansion in detail में और हमने decrease in demand भी detail में पढ़ लिए, जो यह उसके diagram से, अकर आपको याद आगी हो चीज से, ठीक है, तो दोस्तों यह वाला तो काम complete हो गया, अब हम बात करेंगे उस topic की, कि आखिरी बाद बताओ, कि हमारी जो demand है, वो increase क्यों होती है, same price पर, हमने जो increase in demand पढ़ा है, तो उस क्या reasons है, why is the demand increases or decreases, पीछी पढ़ाता है न, यह देखो, increase in demand, demand increase, same price पर demand increase हो रही है, कैसे हो रही है, यह अब हम पढ़ने के लिए है, बताओ, हमारे गला topic समझा है आपको, हमारे गला topic क्या है, कि demand बढ़ रही है, यह demand कम हो रही है, price से मूते हो भी, भया price के साथ change आता है, तोतों में चीज समाझ आती है, लेकिन price में कुछ नहीं हो रहा है, फिर भी demand में change आ रहा है, तो वो change क्यों हो रहा है, तो हम बात करिए, what are the factors of increase in demand, और दूसरा topic हो हमारा, what are the factors of decrease in demand, बोलो topic क्लियर हो आपका, तो अब हम इस topic को समझते है, वो क्या था, main topic के heading पहले आप सम ध्याद से सुनो, एक बात बताओ, अगर चाय महंगी हो जाएगी, तो क्या चाय की demand करोगे, नहीं, लेकिन same rate पर आप coffee की demand बढ़ा दोगे, तो coffee की demand बढ़ी, coffee की demand बढ़ी, क्यों, क्योंकि चाय महंगी हो गई थी, चाय क्या है उसके लिए, substitute goods है, तो वहीं लिखना हुआ increase in price of substitute goods, बोलो बात clear हुई, दूसरा, decrease in price of complementary goods, दूस्तों अब एक बात बताओ, कि अगर petrol की price कम हो जाएगे, तो क्या लोग कारे ज़्यादा करी देंगे, दा अंसर इस, क्योंकि car को चलाने के लिए जो चीज है, वो petrol है, और वो सस्ता हो गया, तो लोग ultimately cars की demand भी बढ़ा देंगे, क्यों, क्योंकि car का complementary goods की price क्या होगी है, decrease होगी है, तो हमारा अगला factor था, decrease in price of complementary goods, बोलो clear है, अगला, increase in income on the consumer, दोस्तों अगर किसी भी consumer की income बढ़ती है, तो income के बढ़ने से, demand भी ultimately वो बढ़ा देता है, क्योंकि इसकी real income या purchasing power भी क्या होती है, बढ़ जाती है, अगला point है 4, increase in fashion, दोस्तों एग वाई इसको देखना मैं भी बात करता हूँ आपसे, तो क्या होता है, अब अगला point हमारा आ गया है, increase in income of the consumer, यह तो आपको point clear हो गया, increase in fashion, अच्छा हो सकते है कोई fashion प्रचलान में इतना चरा हो, कि same price पर भी उसकी demand क्या होगी होगी, बढ़ गई होगी, अगला है future expectation of increase in price, दोस्तों मैं आपको बोलना हूँ कि कल ना petrol महँगा होने वाला है, आज नहीं कल होने वाला है, कल petrol महँगा होने वाला है, तो दोस्तों क्या करोगे आज, आज ही जाके petrol भरवाने start कर दोगे, आज तो price में change नहीं आया ना, तो same price पर अपने demand आज बढ़ा दी, this is the reasons of increase in demand, that is future expectation of increase in price, future expectation of increase in price, अगला है हमारा increase in size of population, increase in size of population में उतलब कि है कि जब population बढ़ती है, क्या होगा है, जब population बढ़ती है, तो demand भी ultimately क्या हो जाती है, बढ़ जाती है, क्योंकि मैं आपको बता है था, ज़्यादा population ज़्यादा demand, कम population, कम demand, इसके बाद है change in season, दोस्तो, season में भी change आने के अनुसरा, चीजों की demand बढ़ जाती है, जैसे आजकल winter season चला गया और summer season आ गया, तो summer season के आजाने की वैसे, जो summer goods है, जैसे shorts हो गया, या पानी की bottles होगी, इनकी demand क्या होगी, बढ़ गई है, बोलो ब बास मनाईगे, तो same price पर भी demand बढ़ जाती है, seasons की वैसे, तो दोस्तो ये वो factors थे, जिनकी वैसे हमारी demand बढ़ जाती है, same price पर भी, same price पर भी, same price पर हमारी demand बढ़ जाती है, बोलो बाद clear होई, अब अगला topic है हमारा, इसका just opposite है, reasons for decrease in demand, वो कौन-कौन से reason है, जिनके इस देंगे, चाय सस्ती हो जाने पर, लोग चाय की demand बढ़ा देंगे, और same price पर coffee demand कम कर देंगे, same price पर coffee demand कम कर देंगे, तो coffee demand कम क्यों होई, जबकि price तो same थे, क्योंकि चाय सस्ती होई, चाय उसके लिए क्या है, substitute goods, तो decrease in price of substitute goods, दूसरा, increase in price of complimentary goods, दोस्तो इक बात बताओ, प petrol का complimentary होता है, car, तो car की demand क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, car की demand कम क्यों होई, क्या car के rate में दिक्क्त आई, नहीं, car के rate तो होते ही जितने पहले थे, लेकिन car को चलाने वाली चीज क्या होई है, महंगे हुए, जिसकी चलते है, हमने demand को क्या होई दिया, same price पर भी decrease कर दिया अगला point है, decrease in income of the consumer, अगल किसी consumer की income कम होती है, तो कम होनी की कारण, उसकी जो demand है, वो क्या हो जाती है, कम हो जाती है, income decrease होने से, उसकी real income कम हो जाती है, purchasing power कम हो जाती है, जिससे वो demand कम करता है, decrease in fashion, जो market में fashion चल जा था, अब वो fashion लुपत हो गया है, खतम हो गया है, जिस petrol सस्ता होने वाला है तो हम आज जो demand करें वो हम नहीं करेंगे हम जब सस्ता हो जाएगा तम उस चीज की demand करेंगे तो अगर future में price सस्ते होने वाले है तो हम आज की rate में उसकी demand कम करते हैं same price per demand कम करते हैं अगला है decrease in size of population दोस्तो जब हमारी population पाप्लेशन के कम हो जाएगी%, या किसी कंट्री कर पॉपलेशन कम होती है, तो इससे क्या होता है?, जो डेमांड है वह भी काम हो जाती दोस्तों बता उनकी डिमांड कम इसलिए और एक प्राइस बल गए नहीं, सीजन का एफेक्ट आगे, इस वज़े से उनकी डिमांड को क्या कर दिया है, डिक्रीस कर दिया है, तो दोस्तों आज हमने ये फेक्टर्स भी पढ़ लिए, रिजन्स ओफ इंक्रीस इं डिमांड और रिजन्स ओफ डिक्रीस इं डिमांड, I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, इससे आपको ज़रूर फाइदा पहुंचा होगा, अगर फाइदा पहुंचा है तो वीडियो को लाइक, शेर और सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब, आ आपके लिए इसी तरह से महनत लेकि वीडियो बनाने लिए, और गारिंटी मेरी आपको एकोनोमिक्स के ट्यूशन की जरूरत ही नहीं पड़ेगी, क्योंकि पूरी एकोनोमिक्स मैं बढ़ाऊंगा, और गारिंटी आपके 100 और्ड़ और 100 बाक्स आएंगे याएंगे, तो आज की वीडियो लेक्शर के लिए इतना ही बाकी मिलते हैं, नेक्स्ट क्लास में